So good morning guys और Current Affairs के Revision वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का Revision करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है देखिए, अब प्रॉमिस्ड लैंड नाम की बुक को किसने लिखा था? बराक ओबामा ने लिखा। फिर अभी किस बैंक ने ग्राहक सेवाओं का विस्तार करने के लिए आई लीड 2.0 सिस्टम को लॉन्च किया? तो केनरा बैंक। केनरा बैंक के सीईओ लिंगम वेंकट श्रीनिवासन है। फिर है किस भारतीय को यूनाइटेड नेशन की 2020 क्लास ऑफ 17 यंग लीडर्स की सूची में शामिल किया? तो आंसर होगा उदित सिंघल को। फिर अगला प्रश्न है, किस बैंक ने इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर्स बिजनेस की शुरुआत की? तो बंधन बैंक ने, जिसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है और इसके एमडीसीओ हैं चंद्रशेखर घोष। फिर है मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना भी किस राज्य सरकार ने शुरू की? गुजरात सरकार ने। फिर पूछा जा रहा है ई वाहनों के लिए एक नई सब्सिडी योजना भी शुरू की, इसकी घोषणा कर दी, ये भी गुजरात सरकार ने। इसमें बारह हज़ार रुपये तक की सब्सिडी आपको मिलेगी अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल आप लेते हो टू व्हीलर में। फिर है देश का पहला एक्सक्लूसिव प्राइवेट जेट टर्मिनल, ये कहाँ पे खोला गया? दिल्ली एयरपोर्ट, जिसे इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं। फिर है किस देश ने रानी एलिजाबेथ द्वितीय को अपने देश के प्रमुख पद से हटाने की घोषणा की? तो आंसर होगा बारबाडोस। बारबाडोस की कैपिटल ब्रिज टाउन है, प्रधानमंत्री मिया मोटली है। फिर है विश्व की पहली बायोनिक आंख ये तैयार की अभी ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया की मोनाश यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने। तो इससे जो ब्लाइंड लोग होंगे वो भी देख पाएंगे। अर्बन क्रूजर के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया था? तो आंसर होगा आयुष्मान खुराना को। बढ़ते आगे। फिर है असम में भारतीय कृषि अनुसंधान का नाम किनके नाम पे रखा गया? तो आंसर होगा पंडित दीनदयाल उपाध्याय। और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की जो जयंती होती है वो 25 सितंबर को होती है, जिस दिन भारत में अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया जाता है। फिर है राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन बने नेशनल मेडिकल कमीशन के? तो आंसर होगा सुरेश चंद्र शर्मा। फिर है विश्व पर्यटन दिवस, ये मनाया गया अभी 27 सितंबर को और इसकी थीम थी टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। बाकी नेशनल टूरिज्म डे भी होता है जो 25 जनवरी को ही मनाते हैं। और इंटरनेशनल टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी आप याद रखो, मैड्रिड स्पेन। फिर है भारत की पहली तट रक्षक अकादमी कोस्ट गार्ड एकेडमी, ये कहाँ पे स्थापित की गई? तो आंसर होगा बेंगलुरु में, बेंगलुरु कर्नाटक। फिर है भारत ने किस देश को बौद्ध संबंधों को बढ़ावा देने के लिए 15 मिलियन डॉलर की सहायता देने की घोषणा की? आंसर होगा श्रीलंका।
फिर है आकाश एजुकेशनल सर्विस लिमिटेड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया? तो आंसर होगा युवराज सिंह को। फिर है किस राज्य में सिटी फॉरेस्ट आनंद वन का उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा उत्तराखंड। तो यहाँ पर राज्य के विभिन्न प्रजातियों के जीव जंतुओं और प्राकृतिक दृश्यों को दर्शाया जाएगा। फिर कोविड 19 रोगियों के लिए टीबी टेस्ट अनिवार्य कर दिया था किस राज्य सरकार ने? पश्चिम बंगाल सरकार ने। फिर है भारत ने किस देश के साथ बौद्धिक संपदा अधिकारों यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में सहयोग बढ़ाने के लिए समझौता किया? तो आंसर होगा डेनमार्क। देखो डेनमार्क इसकी जो कैपिटल है ये कोपेनहेगन है, कोरोना करेंसी है। फिर अगला प्रश्न आपका है कि किस आईआईटी ने मौशिक नाम से एक माइक्रो प्रोसेसर डेवलप किया? तो आंसर होगा आईआईटी मद्रास। बढ़ते आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, किस आईटी कंपनी के फाउंडर व पहले सीईओ का भी निधन हो गया? टीसीएस के। उनका नाम क्या था? फकीर चंद कोहली। वैसे टीसीएस का जो हेडक्वार्टर है मुंबई में है और इसके अभी वर्तमान में सीईओ है राजेश गोपीनाथन। फिर किसने प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना भी शुरू की? तो आंसर होगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने। और इसके वर्तमान में एमडी सीईओ अभी नए बने थे जे वेंकट रामू है। फिर है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस, नेशनल मिल्क डे, अभी हम 26 नवंबर को मनाए, 26 नवंबर को मनाते हैं हर साल, क्योंकि जो डॉक्टर वर्गीस कुरियन थे, फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन, सफ़ेद क्रांति का जनक उनको कहा जाता है, उनका जन्मदिन होता है इस दिन। और वैसे 26 नवंबर को ही हम कॉन्स्टिट्यूशन डे ऑफ इंडिया, राष्ट्रीय संविधान दिवस के रूप में भी मनाते हैं। फिर है Jugalbandi the BJP before Modi नाम की बुक को किसने लिखा है? विनय सीतापति ने लिखा है। फिर है बिहार विधानसभा के अध्यक्ष कौन बने? विजय सिन्हा बने। फिर है श्री गुरु नानक देव जी के जीवन पर अभी बुक को किसने रिलीज किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रिलीज किया। और इस बुक को लिखा है कृपाल सिंह ने। फिर है डिएगो माराडोना का भी निधन हो गया, इनका संबंध किस खेल से था? फुटबॉलर थे ये, महान फुटबॉलर। फिर है हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या किया जाएगा? महादेवप्पा मेलारा रेलवे स्टेशन किया जाएगा। ये जो रेलवे स्टेशन है ये कर्नाटक में है। फिर है अमेरिका के नए विदेश मंत्री कौन बन गए? तो आंसर होगा एंटनी ब्लिंकेन। अभी यहाँ पे नए राष्ट्रपति बने जो बाइडेन और 46 नंबर के हैं। पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी है कमला हैरिस। फिर अभी आरबीआई ने लक्ष्मी विलास बैंक का विलय किस बैंक में कर दिया? डीबीएस बैंक में। डीबीएस बैंक तो वैसे तो सिंगापुर का बैंक है, विदेशी बैंक है, लेकिन इसकी ब्रांच है इंडिया में, डीबीएस बैंक ऑफ इंडिया उसमें। फिर है लिविन गार्ड एजी के ब्रांड एम्बेसडर बने सौरव गांगुली। ये हाइजीन ब्रांड तो अभी इसने अपने मास्क वगैरह, ग्लव्स वगैरह के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है सौरव गांगुली को। फिर एक किसने ट्रांसजेंडर लोगों के लिए राष्ट्र Portal लॉन्च किया? तो थावर चंद गहलोत ने। हमारे केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं। बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चन देखते हैं कुछ। बताओ जनसंख्या के आधार पर भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो आंसर होगा दिल्ली। फिर है भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म। देखो अभी तो गोरखपुर रेलवे स्टेशन है, लेकिन हमने Current Affairs में पढ़ लिया है कर्नाटक का हुबली स्टेशन। यहाँ पे सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बनाया जा रहा है जिसकी लंबाई 1400 मीटर होगी, लेकिन वर्तमान में तो आप कह सकते हो गोरखपुर रेलवे स्टेशन ही है। फिर है भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है भैया, लेकिन ध्यान रखना इंडिया में निकलने की हम बात कर रहे हैं तो गंगा नदी है। वैसे तो ब्रह्मपुत्र भी आप कह सकते हो, लेकिन वो इंडिया में नहीं निकलती है। गंगा नदी को हम कह सकते हैं क्योंकि वो इंडिया में निकलती है। तो ये दोनों एस्पेक्ट से आप आंसर करना। फिर है भारत में सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? यमुना है, गंगा की सहायक नदी है, प्रयागराज में। फिर है भारत में होकर गुजरने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वही बात हो गई, ब्रह्मपुत्र है, तिब्बत से निकलती है ये। फिर है भारत में क्षेत्रफल में सबसे ज्यादा वनों वाला राज्य कौन सा है? One forest area, Madhya Pradesh. फिर है भारत का सबसे ऊंचा झरना, ये कुचिकल है, कर्नाटक में है। और भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टिहरी डैम है, उत्तराखंड में है। और किस नदी पे है? तो भागीरथी नदी पे। फिर बताओ भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा, बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में। फिर है भारत में सबसे ऊंची झील कौन सी है? देवताल झील है, ये आपको मिलेगी उत्तराखंड में। बढ़ते आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है डीआरडीओ दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा एक जनवरी को। फिर है विश्व ब्रेल दिवस, ये हम मनाते हैं चार जनवरी को। अच्छा बताओ ब्रेल लिपि के इस्तेमाल में कितने डॉट्स का इस्तेमाल किया जाता है? तो याद रखना सिक्स डॉट्स का। फिर है सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस हमने कब मनाया? नौ जनवरी को। और एक अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस भी होता है जो हम अट्ठारह दिसंबर को मनाते हैं। और इसकी लास्ट टाइम की थीम थी वी टुगेदर, किसकी? अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस की। फिर है विश्व हिंदी दिवस, ये 10 जनवरी को मनाया जाता है। वैसे एक नेशनल हिंदी डे भी होता है जो हम 14 सितंबर को मनाते हैं। फिर है राष्ट्रीय युवा दिवस, national youth day, Swami Vivekananda ji के जन्मदिन को मनाया जाता है 12 जनवरी को। और इसकी थीम क्या रही थी इस बार की? Channelising youth power for nation building. और इंटरनेशनल यूथ डे भी होता है वैसे एक, वो हम बारह बारह अगस्त को मनाते हैं। बारह अगस्त को तो वर्ल्ड एलिफेंट डे भी मनाते हैं, वो भी याद रखना। और एलिफेंट किन किन राज्यों का स्टेट एनिमल है पूछेंगे तो केरल, कर्नाटक और झारखंड आंसर कर देना। फिर है सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस, आर्म्ड फोर्स वेटरन्स डे, चौदह जनवरी को मनाते हैं।
और भारतीय सेना दिवस जो इस बार हमने बहत्तरवा भारतीय सेना दिवस मनाया था पंद्रह जनवरी को। फिर है विश्व वन्य जीव दिवस, ये हम तीन मार्च को मनाते हैं। वैसे तीन मार्च को वर्ल्ड हियरिंग डे भी मनाया जाता है, विश्व हियरिंग दिवस। और इसकी थीम थी hearing for life, don't let hearing loss limit you. और विश्व वन्य जीव दिवस की थीम क्या थी? Sustaining all life on earth, पृथ्वी पर सभी का जीवन बनाए रखना। फिर है राष्ट्रीय बालिका दिवस, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, ये हम 24 जनवरी को मनाते हैं। और 24 जनवरी को ही इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी मनाया जाता है। पिछले साल से मनाना स्टार्ट किया है इसको। और इंटरनेशनल एजुकेशन डे की इस बार की हमारी थीम क्या थी वैसे? Learning for people, planet, prosperity and peace. अच्छा, ये तो हो गया नेशनल गर्ल चाइल्ड डे 24 जनवरी को। एक इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी होता है जो हम 11 अक्टूबर को मनाते हैं। फिर राष्ट्रीय मतदाता दिवस, नेशनल वोटर्स डे, 25 जनवरी को मनाया जाता है। और 25 जनवरी को ही क्यों? क्योंकि 25 जनवरी 1950 को भारतीय चुनाव आयोग का गठन हुआ था। और इसकी इस बार की थीम क्या रही? Electoral literacy for stronger democracy, मजबूत लोकतंत्र के लिए चुनावी साक्षरता। अच्छा, 25 जनवरी को वैसे हम नेशनल टूरिज्म डे भी मनाते हैं। एक वर्ल्ड टूरिज्म डे भी आपने सुना होगा जो हम 27 सितंबर को मनाते हैं। और वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर बताओ, मैड्रिड स्पेन में है। ये आपको याद होनी चाहिए अब तक तो सारी चीज़ें, कई बार हम ये पढ़ चुके हैं। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा और अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर ज़रूर कर देना। कम से कम एक स्टडी ग्रुप में तो शेयर कर ही देना। आप कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।